नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है। तो काफ़ी लंबे समय से ये डिस्कशन जो है चल रहा था कि छत्तीसगढ़ में नए ज़िले बनेंगे। कुछ लोग कहते थे कि नए ज़िले बन गए हैं, तो कुछ लोग उसको अपडेट कर देते थे, तो कुछ लोग मुझसे जानकारी मांगते थे कि सर नया ज़िला बन गया है, इसके बारे में क्यों नहीं बता रहे हैं, क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं। तो मैं हमेशा क्या कहा करता था कि अभी भी किसी भी ज़िले का क्या नहीं आया है, फाइनल नोटिफिकेशन नहीं आया है। और लीजिए, तीन ऐसे ज़िले हैं जिनका फाइनल नोटिफिकेशन आ चुका है। अब ये तीन ज़िले कौन-कौन से हैं, तो कोड याद रखना, एक है एम, फिर है एस और उसके बाद है के। एम से क्या है, तो एम से है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तो एम से है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। एस से क्या है, तो एस से है सारंगढ़ बिलाईगढ़। तो एस से सारंगढ़ बिलाईगढ़। और के से क्या है, तो के से है खैरागढ़ छुई खदान और गंडई। क्लियर है? तो ये जो तीन जिले हैं, एम से मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, एस से सारंगढ़ बिलाईगढ़ और के से खैरागढ़ छुई खदान गंडई, इन तीनों का फाइनल नोटिफिकेशन आ चुका है। जिलों का क्रम, तो एम से याद रखना मोहला मानपुर छत्तीसगढ़ का उनतीसवां जिला होगा, ट्वेंटी नाइन्थ डिस्ट्रिक्ट होगा छत्तीसगढ़ का। एस से सारंगढ़ बिलाईगढ़ होने वाला है छत्तीसगढ़ का तीसवां जिला। क्लियर है ये तीसवां, थर्टीएथ जिला। और के से खैरागढ़ छुई खदान गंडई, ये होने वाला है छत्तीसगढ़ का इकतीसवां, थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट। क्लियर है? तो इन तीनों जिलों के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर मैं इस वीडियो में आया हूं, तो आप इस वीडियो को प्लीज़ अंत तक देखिए अच्छे से, आपके एग्जाम में बहुत काम आने वाला है। और एग्जाम नहीं तो सामान्य जानकारी के लिए, जनरल नॉलेज के लिए भी ये वीडियो रहने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट। लेकिन इस वीडियो में डायरेक्टली पहुंचने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ों को बता देना चाहता हूं। तो आप सभी को पता होगा Competition Community हमेशा छात्र हित में बहुत आगे रहा है। और अगर आप प्लान कर रहे हैं कि आपको ये जो CGPSC 2022 होने वाला है इसकी प्रॉपर सही तरीके से तैयारी करनी है ताकि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्या कर सकें, इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकें, तो आपके लिए Competition Community नए ऑफलाइन बैचेस की घोषणा करता है।
ये बैचेस CGPSC प्रीलिम्स की परीक्षा के लिए भी होने वाले हैं। साथ में अगर आप प्री और मेंस की एक साथ इंटीग्रेटेड तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बैचेस अवेलेबल हैं, और आप अगर व्यापम की तैयारी करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बैचेस अवेलेबल हैं। ये बैच चालू होने वाला है सोमवार 12 सितंबर के दिन से। तो दिन रहेगा सोमवार, तारीख रहने वाली है 12 सितंबर। क्लास की टाइमिंग्स तो समझिएगा, हम साइमल्टेनियसली बैचेस मॉर्निंग के लिए भी ला रहे हैं, सुबह 7 बजे से 10 बजे तक, और इवनिंग मतलब शाम को 5 बजे से लेकर 8 बजे तक के लिए भी बैचेस अवेलेबल हैं। अगर आप हमारे सेंटर पर आना चाहें तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो बैचेस हैं ये दोनों हमारे रायपुर सेंटर और दुर्ग सेंटर दोनों जगह चालू होने वाले हैं। आप अगर सेंटर पर डायरेक्टली विजिट करना चाहें तो देख लीजिए, ये रायपुर सेंटर का एड्रेस है और ये दुर्ग सेंटर का एड्रेस है। आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट रख लीजिए, एड्रेस आपके पास सेव हो जाएगा। अगर आप कॉल करके भी इंफॉर्मेशन लेना चाहें, जानकारी लेना चाहें, तो आप जानकारी जो है उसे ले सकते हैं। फ़ोन नंबर्स आपके सामने दिए हुए हैं। एक प्रश्न मन में ज़रूर आना चाहिए, प्रश्न है कि Competition Community ही क्यों? तो Competition Community ही क्यों, इस प्रश्न का जवाब मैं आपको देता हूं। अगर आप Competition Community के किसी भी बैच से जुड़े हुए हैं, चाहे प्री हो, मेंस हो, इंटीग्रेटेड हो, चाहे ऑनलाइन हो, चाहे ऑफलाइन हो, तो आपको नोट्स जो है उस संबंधित कोर्स के, उस संबंधित कोर्स के नोट्स, वो भी आप जिस भाषा में चाहे, चाहे आप इंग्लिश में चाहें, चाहे आप हिंदी में चाहें, लैंग्वेज को छोड़ के ऐसा मत बोलना सर इंग्लिश को हिंदी में दे दोगे क्या करके, तो आप नोट्स को जिस भी लैंग्वेज में चाहें, इंग्लिश या हिंदी, आपको मिलने वाला है बिल्कुल ही फ्री। तो ये नोट्स है Competition Community का, इसके बारे में मुझे बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। रिसर्च बेस्ड नोट्स, नोट्स होता है ये, और ये नोट्स जो है बहुत ज़्यादा रिलायबल और अच्छा होता है। ये मार्केट में सब जानते हैं, आप भी जानते हैं, मुझे नहीं लगता कि बताने की ज़रूरत है। नोट्स के बाद अगला जो फीचर Competition Community के साथ है वो है क्या, रेगुलर बेसिस पर आंसर राइटिंग। तो ऐसे छात्र जो कि मेंस या इंटीग्रेटेड प्री प्लस मेंस की बैच से जुड़े हैं, हम उन्हें प्रमोट करते हैं कि वो हमेशा रेगुलर तरीके से आंसर राइटिंग करें। इसके लिए डेली बेसिस पे हम लोगों के द्वारा, शिक्षकों के द्वारा, फैकल्टीज़ के द्वारा स्टूडेंट्स को क्वेश्चन दिया जाता है और क्वेश्चंस को स्टूडेंट लोग लिख के आकर चेक कराते हैं और हम उन्हें बताते हैं फिर कि उनके आंसर्स अच्छे हैं कि ख़राब हैं, क्या कमी है और किस प्रकार से उन्हें बेहतर करके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर वो ला सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो वो है current affairs. तो current affairs जो है आपको पता है कि प्री में कितना इंपॉर्टेंस होल्ड करता है current affairs. तो current affairs का जो मैगजीन होता है मंथली, वो हमारे हर एक छात्र को मिलता है फ्री में।
बिना किसी पैसे के। आपने कोर्स परचेस कर लिया है तो उसमें नोट्स भी मिलेगा, आंसर राइटिंग भी होगी और current affairs का मैगजीन भी मिलेगा जब तक आपका कोर्स कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक। समझ में आया? तो ये जो current affairs का मैगजीन है ये मोर देन सफिशिएंट है, साल भर का current affairs इसमें से आपका हो जाने वाला है कवर। इसके अलावा हम लोग हमेशा लेते हैं क्या, वीकली क्लास टेस्ट। तो हफ्ते भर का जो पढ़ाया है वो आता है वीकली क्लास टेस्ट में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है छात्र के लिए कि वो उस वीकली क्लास टेस्ट को दे। तो जब उस क्लास टेस्ट को वो लिखेगा तब उसे पता चलेगा हफ्ते भर जो पढ़ाई हुई है क्या उसको प्रॉपर्ली समझ में आई है या नहीं। तो छात्र जो है उसको लेकर फैकल्टीज़ के पास भी आ सकता है कि सर ये क्वेश्चन मुझसे नहीं बन रहा है, और फैकल्टी भी जब आंसर चेक करेगा तो समझ सकता है कि छात्र जो है उसका ध्यान पढ़ाई में है कि नहीं। तो बिल्कुल चेक एंड बैलेंस मैकेनिज्म की तरह काम करता है ये वीकली क्लास टेस्ट। इसके अलावा Competition Community जो है उसमें समय-समय पर बहुत सारे गाइडेंस प्रोग्राम्स होते रहते हैं जिनमें है फ्री सेमिनार्स। तो सामान्य तौर पर हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं कि फ्री सेमिनार्स में सिलेक्टेड कैंडिडेट्स शामिल हो। ये बेहतरीन मौका होता है जो एस्पिरेंट्स है जो तैयारी कर रहे हैं वो लोग direct one on one interaction कर सकते हैं इन सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के साथ। तो इसीलिए मैंने कहा कि मैं जवाब देता हूं कि ये जो क्यों शब्द है, Competition Community ही क्यों, उसका क्या जवाब है। तो बेसिकली ये हमारे बैचेस के क्या हैं, फीचर्स हैं, और इसीलिए मैं कहूँगा कि आपका चॉइस जो है वो क्या होना चाहिए, तो आपके सामने उसका उत्तर है। ठीक है, बहरहाल अब हम लोग सीधा आ जाते हैं डिस्ट्रिक्ट्स पे। तो मैंने आपको क्या बताया है, मैंने बताया है आपको डिस्ट्रिक्ट्स 3 की अधिसूचना आई है। क्या क्या है, तो एम एस के क्रम 29, 30 और 31। एम से है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, एस से क्या है सारंगढ़ बिलाईगढ़, और के से क्या है खैरागढ़ छुई खदान गंडई। तो हम लोग इसी क्रम, इसी सीक्वेंस में देखने वाले हैं। तो पहला क्या है, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। क्लियर है? तो ये वही नोटिफिकेशन है जो कि एक्चुअली सरकार के द्वारा क्या किया गया है, पब्लिश किया गया है। उसी को मैंने रेफरेंस के तौर पर उठा लिया है ताकि आप लोग को मैं बता सकूं। तो सबसे पहले इसमें बताया गया है कि एक जिला है ऑलरेडी जिसका नाम क्या है, तो नाम है राजनांदगांव। क्लियर है?
ठीक बात। अब इस जिले को पुनर्गठित करके, मतलब इस जिले को रीऑर्गेनाइज करके एक नया जिला बनाया जा रहा है जिसका नाम क्या है? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। देखिए ऊपर लिखा भी हुआ है जिला राजनांदगांव, उससे एक नया जिला बनेगा जिसका नाम क्या है? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। अब इस जिले का निर्माण जो है उसका थोड़ा सा मैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आपको बताता हूं और उसके बाद डिटेल में अपन देखने वाले हैं। तो ये जो जिला है ना, इस जिला का जो निर्माण हुआ उसकी प्रारंभिक अधिसूचना मतलब प्राइमरी नोटिफिकेशन सरकार के द्वारा 20/10/2021 को जारी किया गया था। समझ में आया? मतलब 20 अक्टूबर 2021 का दिन था, सरकार ने प्राइमरी नोटिफिकेशन राजपत्र के माध्यम से जारी किया कि हम राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट जो है उसमें से मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के नाम से एक न्यू डिस्ट्रिक्ट, नया डिस्ट्रिक्ट जो है उसको बना रहे हैं। क्लियर है ये बात? ठीक है भाई। अब इसके बाद इसका फाइनल नोटिफिकेशन समझ में आया, इसको कब फाइनली अधिसूचित किया गया? तो फाइनल अधिसूचना या फाइनल नोटिफिकेशन इसका आता है 1 सितंबर 2022 के दिन। तो 1 सितंबर 2022 के दिन इसकी आ गई क्या? फाइनल अधिसूचना। तो प्राइमरी 20/10/2021 को, फाइनल 1/9/2022 को अधिसूचना आई। क्लियर है ये बात? ठीक है। अब इसका मातृ जिला क्या था? मातृ जिला मतलब पेरेंट डिस्ट्रिक्ट, मतलब कौन सा ऐसा डिस्ट्रिक्ट था जिस डिस्ट्रिक्ट को काट के ये जो नया मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी डिस्ट्रिक्ट है इसको बनाया गया। तो मातृ जिला हमने अभी जस्ट देखा है, लिखा है क्या? राजनांदगांव। क्लियर है ये? तो ये हो गया इसका मातृ जिला। नेक्स्ट इसका है क्या? संभाग। तो इसका संभाग जो है वो कौन सा होने वाला है? तो इसका संभाग या डिवीजन होने वाला है दुर्ग। मतलब ये जो डिस्ट्रिक्ट है ये किस संभाग के अंतर्गत आने वाला है या किस डिवीजन के अंतर्गत आने वाला है? दुर्ग डिवीजन के अंतर्गत आने वाला है। क्लियर है ये? ठीक है। अब ये जो जिला है इसका शुभारंभ या इस डिस्ट्रिक्ट को इनॉग्रेट, तो मैं आपको बता दूं इसका इनॉग्रेशन 2 सितंबर 2022 के दिन किया गया। इनॉग्रेशन कब किया गया है? 2 सितंबर 2022 के दिन किया गया। और ये छत्तीसगढ़ का कौन से क्रम का जिला बन गया भैया? तो ये बन गया छत्तीसगढ़ का ट्वेंटी नाइन्थ, अट्ठाईसवां था गौरेला पेंड्रा मरवाही, ट्वेंटी नाइन्थ बन गया है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तो ये इसका क्या रहा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। देखिए मैं मैप पर भी बताऊंगा, सब बताऊंगा, बस थोड़ा धैर्य के साथ इस वीडियो को देखिएगा। क्लियर है? अब थोड़ा सा हम लोग नोटिफिकेशन पर आते हैं। अब नोटिफिकेशन को जब हम पढ़ते हैं तो इसमें यह बताया गया है कि कुछ तहसील हैं जिनको मिलाकर इस जिले को बनाया गया। तहसील का नाम क्या-क्या है? तो देखिए लिखा है तहसील मोहला एक, उसके बाद लिखा है मानपुर, फिर लिखा है औंधी, अब ये पहली बार सुन रहे होंगे शायद, फिर लिखा है खड़गांव और लिखा है अंबागढ़ चौकी। तो तहसील मोहला, मानपुर, औंधी, खड़गांव, अंबागढ़ चौकी, इन सभी तहसीलों को समाविष्ट करके, मिला के, मर्ज करके क्या किया गया है, एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है जिसका नाम क्या है, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। क्लियर है ये बात? अब हम लोग क्या करते हैं, तो इसका जो फॉर्मेशन है इसको अपन प्रॉपरली ना मैप के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। तो ये जो मैप आप देख रहे हैं ये छत्तीसगढ़ का तहसील मैप है। अलग-अलग कलर जो आप देख रहे हैं ना, ये अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अब इसमें ये लगभग क्रीमिश टाइप का कलर आप जो देख रहे हैं ये हमारा कौन सा जिला है, तो ये हमारा राजनांदगांव जिला है। और इसी राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट का ये जो दक्षिणी भाग है, सदर्न पोर्शन है, यहाँ से मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी को क्या बनाया जा रहा है, तो एक नया डिस्ट्रिक्ट जो है उसे बनाया जा रहा है। तो अपन क्या करते हैं, जूम करके बिल्कुल उसी हिस्से पर आ जाते हैं जिस हिस्से पर इस डिस्ट्रिक्ट को बनाया जा रहा है। तो ये मैंने क्या किया है, वहाँ से जूम करने की कोशिश कर रहा था तो मैप जो है उसकी क्वालिटी ख़राब हो जा रही थी, तो स्क्रीनशॉट लेके मैंने इसे प्रॉपरली जूम किया है ताकि आप लोग बेहतर तरीके से क्या करें, समझ सकें। अब ना ब्लैक कलर से हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से तहसील्स को मिलाकर ये मैप नया जिला जो है वो बना है। तो देखिए डोंगरगढ़, राजनांदगांव, डोंगरगांव, छुरिया, अंबागढ़, मोहला, मानपुर, ये जो दिख रहा है ये आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट है। दक्षिण की तरफ आप जो देख रहे हैं पर्पलिश टाइप का जो कलर है, ब्लूइश पर्पल टाइप का, दुर्ग कोंदल, भानु प्रतापपुर, ये क्या है आपका कांकेर डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है। अब ये जो वॉयलेट, अब लड़के लोग का कलर वैसी टाइप का रहता है ना, हम लोग को नीला तो नीला अच्छा है, लाइट नीला, डार्क नीला ऐसा है। तो ये जो कलर है ये बेसिकली बालोद है। क्लियर है ये बात? ठीक। तो ये कांकेर, ये बालोद और ये राजनांदगांव, इतना दिख रहा है। अब अभी हम लोगों ने क्या देखा राजपत्र में, तो राजपत्र में ये लिखा हुआ था कि कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनका नाम क्या-क्या है, या कुछ तहसील्स हैं, नाम है जिनका मोहला, फिर क्या नाम है भैया? मानपुर। फिर क्या नाम है? तो नाम है अंबागढ़ चौकी। इसके बाद दो और तहसील हमने देखे, नाम क्या क्या है? तो एक का नाम है औंधी और फिर क्या है? खड़ गांव। खड़गवां मत कर देना, कोरिया पहुंच जाओगे। तो मोहला, मानपुर, अंबागढ़ चौकी, औंधी और खड़गांव, इतने जो तहसील्स हैं इसको मिलाकर एक नया जिला बनेगा। ठीक बात है। तो अपन इन तहसील्स को पहले सर्च कर लेते हैं। तो देखिए ये आपको क्या दिख गया? अंबागढ़ चौकी। अंबागढ़ चौकी के नीचे क्या दिख गया है? तो मोहला, और मोहला के नीचे आपको क्या दिख गया है? तो मानपुर दिख गया। क्लियर है? अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये जो औंधी है और क्या है खड़गांव, ये तो नहीं दिखा। अब आप लोग को यहाँ पर एक कंफ्यूजन होना चाहिए। अगर आप इसी न्यूज़ को डीपीआरसीजी के वेबसाइट पर पढ़ेंगे तो उसमें लिखा होगा अंबागढ़, मोहला और मानपुर, इन तहसील्स को मिलाकर नया जिला बना है। लेकिन नोटिफिकेशन में तो दो और भी नाम है, औंधी भी है और औंधी के साथ क्या है, खड़गांव भी है। तो बेसिक स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। अब स्टोरी जो है इसको समझने के लिए आप सिर्फ और सिर्फ मानपुर जो तहसील है इस तहसील पर क्या करिए, कॉन्सेंट्रेट करिए। तो ये अपना मानपुर तहसील है, ये अपना मानपुर तहसील हो गया। अब किया क्या गया है, ये जो मानपुर तहसील है ना, इस तहसील से दो तहसील और निकाले गए। क्या क्या निकाले गए? तो एक तहसील निकाला गया है औंधी। तो देखता हूं ग्रीन कलर दिख रहा है कि नहीं, दिख रहा है। एक तहसील क्या निकाला गया? औंधी। और एक तहसील क्या निकाला गया है यहां से? तो निकाला गया है खड़गांव। तो ये है खड़गांव। समझ में आया? तो खड़गांव, औंधी, ये जो दो तहसील हैं इनको मानपुर तहसील के पुनर्गठन, रीऑर्गेनाइजेशन से बनाया गया। तब आपको समझ में आया क्यों पांच तहसील लिखे हैं। तो बेसिकली वापस स्टोरी पर आते हैं अपन। स्टोरी में तहसील अंबागढ़ चौकी है, तहसील मोहला है, तहसील मानपुर है, इसके अलावा अब तहसील खड़गांव भी आ गया और आ गया औंधी। तो इन पांचों तहसील का ये जो एरिया है इसे मैंने ब्लैक कलर से आपको बनाकर दिखाया है। इन्हीं पांचों तहसीलों को मिलाकर जो है क्या बनाया गया है? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तो अगर कोई पूछे इस जिले में तहसीलों की संख्या कितनी है, तो मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी जो जिला है इसमें तहसीलों की संख्या पांच है भैया, तीन मत बोलिएगा, राजपत्र में लिखा है, अच्छे से पढ़ लीजिए। कितने तहसील हैं? पांच। अब इन पांचों में विकास खंड या ब्लॉक कौन कौन सा है, तो ध्यान आपको ये रखना है, औंधी नया तहसील है, खड़गांव नया तहसील है, ये दोनों विकास खंड बिल्कुल भी नहीं है। तो विकास खंड कितने हैं यहाँ पर? तो विकास खंड है मोहला, फिर है क्या मानपुर, और फिर क्या है अंबागढ़ चौकी। समझ में आया? तो तहसील पांच है, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, औंधी और खड़गांव। विकासखंड, तो विकासखंड मोहला है, मानपुर है, अंबागढ़ चौकी है। तो पांच तहसील, तीन विकासखंड इस जिले में। अब जिले का मुख्यालय, तो ध्यान आपको ये रखना है कि ये जो तीनों डिस्ट्रिक्ट बने हैं, इन तीनों डिस्ट्रिक्ट में मुख्यालय जो है ना उसका नाम सबसे पहले लिखा हुआ है। तो मुख्यालय क्या होने वाला है? तो डिस्ट्रिक्ट का जो हेडक्वार्टर्स है या मुख्यालय है वो है मोहला, तो मोहला हेडक्वार्टर्स है। ये बात समझ में आया? तो हमने क्या किया, हमने देख लिया कि डिस्ट्रिक्ट कैसे बना है। अब डिस्ट्रिक्ट जो है इसके बॉर्डर्स को समझने की कोशिश करते हैं जरा। तो इसके उत्तर या नॉर्थ की तरफ देखिए तो आपको क्या मिलता है? छुरिया। छुरिया मतलब कौन सा जिला है? राजनांदगांव। तो इसके नॉर्थ की तरफ आपको क्या मिलने वाला है? राजनांदगांव मिलने वाला है। अब इसको क्लॉकवाइज घुमाओ तो क्लॉकवाइज देखोगे तो इसके ईस्ट की तरफ आपको क्या दिख रहा है? डोंडी, और थोड़ा सा यहां से डोंडी लोहारा को भी टच हो रहा है, हाँ कि ना? देखिए राजपत्र में जो बॉर्डर्स हैं अगल बगल के वो दिए हुए हैं, क्लियर है ये बात। लेकिन ये तहसील मैप सरकार का ही है तो इसमें और ज्यादा डिटेल में हमको पता चल रहा है। क्लियर है ये बात? तो उत्तर नॉर्थ की तरफ छुरिया है राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट का, ईस्ट या पूर्व की तरफ आप देखेंगे तो डोंडी दिख रहा, दिख रहा है, डोंडी लोहारा दिख रहा है, मतलब डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? तो बालोद। तो उत्तर की तरफ राजनांदगांव है, नॉर्थ की तरफ, ईस्ट या पूर्व की तरफ क्या है? बालोद। ये दक्षिण का पूरा हिस्सा देखिए तो दुर्ग कोंदल दिख रहा है यहाँ, और यहाँ पर थोड़ा सा हिस्सा किसका है? पखांजूर का है। तो दुर्ग कोंदल हो गया, पखांजूर, ये सब कहाँ हैं? तो ये है कांकेर। तो इसके दक्षिण की तरफ क्या है? कांकेर। तो नॉर्थ में राजनांदगांव है, ईस्ट में बालोद है, साउथ में दक्षिण में क्या है? तो है कांकेर। क्लियर है ये बात? अब इसके पश्चिम में, वेस्ट में, तो ये जो पूरा हिस्सा है पश्चिम की तरफ, ये बॉर्डर बनाता है किसके साथ? महाराष्ट्र के साथ। किसके साथ बॉर्डर बनाता है? महाराष्ट्र राज्य के साथ बॉर्डर बनाता है। क्लियर है ये बात? तो इन्हीं सब चीजों को क्या किया गया है, इस राजपत्र में लिखा गया है। उत्तर की ओर जिलों को देखिए तो उत्तर की ओर आपको राजनांदगांव दिखेगा, दक्षिण की ओर क्या दिखेगा, उत्तर बस्तर कांकेर, जिला का पूरा नाम है, कांकेर भी कह सकते हैं। पूर्व या ईस्ट की ओर आपको क्या दिख रहा है, तो आपको दिख रहा है बालोद। और पश्चिम वेस्ट की ओर आप देखें तो क्या है, महाराष्ट्र। क्लियर है ये बात? तो ये था हमारा ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का जिला जिसका क्या नाम था, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। क्लियर है ये? अब नेक्स्ट जिला पर आ जाते हैं। नेक्स्ट जिला जो है वो है हमारा थर्टीएथ नंबर का, तीसवें नंबर का जिला है। और इसके बारे में मैं आपको बताऊं तो बेसिकली एक जिला था पहले जिसका नाम था रायगढ़ और एक जिला था पहले जिसका नाम था बलौदा बाजार। तो दो पुराने डिस्ट्रिक्ट्स, एक क्या है रायगढ़ और एक बलौदा बाजार, दोनों से थोड़ा-थोड़ा हिस्सा लिया गया। क्या हिस्सा लिया गया है डिटेल में बताऊंगा। तो दोनों से थोड़ा-थोड़ा हिस्सा लिया गया और बनाया गया एक न्यू डिस्ट्रिक्ट, नया जिला। क्या नाम था, सारंगढ़ बिलाईगढ़। क्लियर है? फिर से क्या करते हैं, थोड़ी सी ऐतिहासिकता को देखते हैं इस जिले की। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा क्या, प्राइमरी नोटिफिकेशन, तो प्रारंभिक अधिसूचना इसकी भी मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी के जैसे ही 20 अक्टूबर 2021 को आई थी। प्राइमरी नोटिफिकेशन, प्रारंभिक अधिसूचना 20 अक्टूबर 2021 को आई। इसके बाद फाइनल नोटिफिकेशन कब इसे अधिसूचित किया गया, तो फाइनली इसे नोटिफाई किया गया 1 तारीख को। तो तीनों का नोटिफिकेशन फाइनल 1 तारीख को ही आया है, 1 सितंबर 2022। क्लियर है? अब इसका पेरेंट डिस्ट्रिक्ट, मातृ जिला, तो अभी जस्ट हमने देखा है कि कुछ हिस्सा लिया गया है रायगढ़ से और कुछ हिस्सा कहां से लिया गया है, तो लिया गया है बलौदा बाजार से। तो रायगढ़ भी है और बलौदा बाजार दोनों है इसका क्या, मातृ जिला। अगर मैं बात करूं इसके संभाग की कि इसे किस संभाग में रखा जाएगा, तो वो होने वाला है बिलासपुर। तो ये डिस्ट्रिक्ट नया सारंगढ़ बिलाईगढ़ आने वाला है कौन से संभाग में, बिलासपुर संभाग में। क्लियर है ये बात? अब ये जो डिस्ट्रिक्ट है, इस डिस्ट्रिक्ट का इनॉग्रेशन किस डेट को किया गया है, तो याद रखना मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी का 2 तारीख को हुआ है। अब बाकी जो दोनों बच गए, सारंगढ़ बिलाईगढ़ और खैरागढ़ छुई खदान गंडई, इन दोनों का इनॉग्रेशन 3 सितंबर 2022 का डेट है। 3 सितंबर 2022 को क्या है, इनॉग्रेशन का डेट। बाकी जो दो बच गए दोनों के। क्रम की अगर बात करूं या सीक्वेंस की, तो क्रम जो है इसका वो है थर्टीएथ। तो मैं आपको बताया था एम एस के उनतीस तीस इकतीस, तो एम तो देख लिए, अब देख रहे हैं एस सारंगढ़ बिलाईगढ़। क्लियर है? अब थोड़ा सा देखते हैं कि नोटिफिकेशन क्या कह रहा है। अच्छा, कुछ लोगों को डाउट हो रहा होगा संभाग यहाँ पर क्या लिखा है, तो ये बता रहा है कि रायगढ़ जिला जो कि बिलासपुर संभाग का हिस्सा, बलौदा बाजार भाटापारा जिला जो कि रायपुर संभाग का हिस्सा, दोनों का पुनर्गठन करके सारंगढ़ बिलाईगढ़ जो है उस डिस्ट्रिक्ट को क्या किया गया है, बनाया गया है, ऐसा बता रहा है ये। ठीक है, अब थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। ठीक है, अब जिला रायगढ़, जिला रायगढ़ का कौन कौन सा तहसील, तो समझते जाइएगा। तहसील है सारंगढ़, क्या है? सारंगढ़, उसके साथ बरमकेला और सरिया। तो रायगढ़ से सारंगढ़, बरमकेला, सरिया तहसील और जिला बलौदा बाजार भाटापारा से तहसील बिलाईगढ़ और भटगांव, इन पांच तहसील हो गए। तो इन पांचों तहसील को मिलाकर क्या किया जा रहा है, तो एक नए जिले को बनाया जा रहा है जिसका नाम क्या है, तो सारंगढ़ बिलाईगढ़। समझ में आया? तो इन सभी तहसीलों को मिलाकर क्या बनाया जा रहा है, सारंगढ़ बिलाईगढ़। अब थोड़ा सा इसको मैप के माध्यम से जरा समझने की कोशिश करते हैं। क्लियर है ये बात? ठीक है, तो फिर से वही तहसील मैप है जो कि गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ का मैप है। ठीक है, चलिए भाई, तो अभी हमने क्या देखा कि बरमकेला सारंगढ़, ये कौन से डिस्ट्रिक्ट, रायगढ़ से लिया, और बिलाईगढ़ कहां से लिया, बलौदा बाजार से। अभी डिटेल बताता हूं, समझते चलिएगा। अब ये मैप क्या दिख रहा है पहले बताता हूं। तो ग्रीन कलर से ये जो पुसौर, बरमकेला, सारंगढ़ देख रहे हैं आप, ये क्या है, तो रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट है। ग्रीन का ही दूसरा टोन में कसडोल, बिलाईगढ़, लवन दिख रहा है, तो ये बलौदा बाजार है। नीचे क्रीम कलर में आपको पिथौरा, बसना, सराईपाली, तो यह महासमुंद डिस्ट्रिक्ट है। और ऊपर देखिए तो ये बड़ा अजीब टाइप का कलर है, थोड़ा सा स्किन कलर रेडिश टाइप का जो भी दिख रहा है, जिसमें आप लोग क्या देख रहे हैं, डभरा वगैरह, तो ये जांजगीर चांपा डिस्ट्रिक्ट है। क्लियर है ये? ठीक है, तो इसमें ये जो मैंने बॉर्डर बना दिया बिलाईगढ़, सारंगढ़, बरमकेला को जोड़ के, इतना बड़ा एक नया जिला बनाया जा रहा है जिसका नाम क्या है, सारंगढ़ बिलाईगढ़। क्लियर है? ठीक है भाई, अब थोड़ा सा तहसीलों पर अपन चर्चा करें तो समझते चलिएगा, ये जो बरमकेला तहसील है ना, बरमकेला तहसील जो है इसका पुनर्गठन किया गया। तो बरमकेला तहसील का पहले आपको बॉर्डर बताता हूं। तो ये इतना आपका क्या था, बरमकेला तहसील। और बरमकेला जो तहसील है इसका पुनर्गठन किया गया और एक नया तहसील बनाया गया जिसका नाम था क्या, सरिया। क्या नाम है भाई, सरिया। तो तहसील बरमकेला था, इसका पुनर्गठन किया गया और एक नया बना दिया गया। मतलब बरमकेला तो था, अब उसका कुछ हिस्सा एक और तहसील कहलाता है, नाम है क्या उसका, सरिया। और वैसे ही ये जो बिलईगढ़ देख रहे हैं, बिलईगढ़ का पुनर्गठन करके, ये बिलईगढ़ है इतना बड़ा, और बिलईगढ़ जो है उसका पुनर्गठन करके एक नया तहसील बनाया गया। और ये जो तहसील है इसका नाम रखा गया क्या, भटगांव। उधर खड़गांव था, इधर भटगांव है ना, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब जरा देखिए तहसीलों की संख्या क्या है, तो सरिया और भटगांव ये दो नए तहसील और तीन पुराने तो है ही, बरमकेला, सारंगढ़ और बिलईगढ़। तो ये हुए तीन, तो कुल हो गए पांच। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये जो पांच तहसील हैं, इन पांचों तहसीलों को मिलाकर क्या किया गया है, तो एक नया जिला जो है उसे बनाया गया। और जिला का नाम क्या है भैया, तो जिला का नाम है सारंगढ़ बिलईगढ़। तो तहसीलों की संख्या कितनी हो गई, पांच। क्या क्या है, तो बरमकेला, सारंगढ़, बिलईगढ़, सरिया और भटगांव। मतलब इसको और थोड़ा सा फिल्टर करके बोलूं तो सारंगढ़, बरमकेला और सरिया ये तीन तहसील कहां से लिया गया है, तो रायगढ़ से। ये तीन तहसील कहां से लिया गया है, रायगढ़ से। बिलईगढ़ और भटगांव लिया गया है कहां से, बलौदा बाजार से। तो तहसील हो गए पांच। अगर ब्लॉक या विकास खंड की मैं बात कर दूं तो ब्लॉक या विकास खंड को अपन देखना चाहें तो मैं आपको बता दूं जो नए जिले हैं या जो नया तहसील है, गलती से जिले बोल दिया, जो नया तहसील है, एक है क्या, भटगांव, दूसरा क्या है, सरिया। तो ये दोनों जो नए तहसील हैं भटगांव सरिया, ये विकासखंड नहीं है। तो विकासखंड क्या क्या हो गया, बिलईगढ़, सारंगढ़, बरमकेला। मतलब विकासखंड या ब्लॉक की संख्या कितनी है, तो ब्लॉक की संख्या है तीन। तो पांच तहसील हैं और क्या है, तीन विकासखंड है। क्लियर है? जिले का मुख्यालय तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, जिला का जो नाम है जहां से शुरुआत हो रहा है असल में उसका मुख्यालय वही है। तो नाम की शुरुआत किससे हुई है, सारंगढ़। तो सारंगढ़ है इसका मुख्यालय। क्या है इसका मुख्यालय, सारंगढ़। क्लियर है? अब जरा इसके बॉर्डर को समझने की कोशिश करिए। तो ये जो नया जिला है उत्तर की ओर, नॉर्थ की ओर, ये देखिए किसको टच कर रहा है, पुसौर। पुसौर मतलब क्या है भैया, तो रायगढ़ जिला है। समझ में आया? और क्या दिख रहा है, तो डभरा भी दिख रहा है। तो डभरा क्या है, जांजगीर चांपा जिला है। क्लियर है कि नहीं? अपने पूर्व या ईस्ट की तरफ देखिए तो ये हिस्सा जो है उड़ीसा को टच करता है, बरगढ़ जिला उड़ीसा। दक्षिण की ओर तो बसना सराईपाली, तो क्या है भैया ये महासमुंद जिला है, महासमुंद। और फाइनली आप देखें अपने पश्चिम या वेस्ट की ओर ये टच कर रहा है कसडोल को। कसडोल मतलब कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? बलौदा बाजार। तो नॉर्थ की तरफ रायगढ़ भी है, जांजगीर चांपा भी है, साउथ की तरफ महासमुंद है, वेस्ट में पश्चिम में क्या है बलौदा बाजार, ईस्ट में क्या है तो उड़ीसा। तो उन्हीं चीजों को लिखा गया है किसमें, तो नोटिफिकेशन में। जरा देखिएगा कि ये जो उत्तर में है, नॉर्थ में, तो रायगढ़ है, जांजगीर चांपा है। तहसील नहीं याद रखोगे चलेगा, एटलीस्ट इतना जान लो कि कौन सा जिला है। इसके दक्षिण में क्या है, महासमुंद है। क्या है दक्षिण में? महासमुंद। पूर्व में, ईस्ट में बताया था ना, जिला बरगढ़ उड़ीसा। और फाइनली पश्चिम में, वेस्ट में क्या है, तो मैंने बताया था जिला बलौदा बाजार, पूरा नाम है बलौदा बाजार भाटापारा। तो ये था आपका छत्तीसगढ़ का थर्टीएथ, तीसवां जिला। क्या नाम था? सारंगढ़ बिलाईगढ़। क्लियर है। अब इसके बाद आ जाते हैं छत्तीसगढ़ के इकतीसवें जिले पर, थर्टी फर्स्ट। ठीक है भाई, फिर से समझने की कोशिश करते हैं। अब बेसिकली क्या है, बात कर रहा है वापस से जिला राजनांदगांव की। तो जिला राजनांदगांव जो कि किस संभाग में है, दुर्ग में है, पता ही है आप लोगों को। इसमें से एक नया जिला बनाया जा रहा है जिसका नाम है खैरागढ़ छुई खदान, और क्या नाम है इसका, गंडई। क्लियर है ये बात? तो खैरागढ़ छुई खदान और गंडई इस जिले का पूरा नाम। अब फिर से क्या करते हैं, तो ऐतिहासिक परिदृश्य देख लेते हैं भाई इस जिला के गठन का। तो सबसे पहला क्या पॉइंट बताता हूं, प्राइमरी नोटिफिकेशन। तो प्राइमरी नोटिफिकेशन इस जिले का आया सरकार के द्वारा 18/4/2022। समझ में आया? मतलब 18 अप्रैल 2022 का दिन था, इसका आया प्राइमरी नोटिफिकेशन। फिर फाइनल नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो फाइनल नोटिफिकेशन इसका भी 1 सितंबर 2022 को ही आया। तो फाइनल नोटिफिकेशन 1 सितंबर 2022 को आया। ठीक है भाई। इनॉग्रेशन, उद्घाटन की बात की जाए तो इसका भी कितना है, तो 3 सितंबर 2022, मतलब 3 सितंबर को दो जिले उद्घाटित, सारंगढ़ बिलाईगढ़ और दूसरा कौन सा, तो खैरागढ़ छुई खदान और गंडई। अचानक से लाइट कम हो गया है तो कारण यह है कि बेसिकली लाइट गोल हो गया है, लेकिन मैं इस वीडियो को पूर्ण करूंगा, टेंशन मत लीजिए।
ठीक है, इसके बाद अगर मैं बात करूं इसके मातृ जिले की या पेरेंट डिस्ट्रिक्ट की, तो मैं आपको बता देता हूं कि इसका मातृ जिला या इसका जो पेरेंट डिस्ट्रिक्ट है वो क्या है, तो राजनांदगांव। तो राजनांदगांव जो है इसका मातृ जिला है या इसका क्या है, पेरेंट डिस्ट्रिक्ट है। अगर बात करें इसके संभाग की, तो इसका संभाग जो है वो रहने वाला है दुर्ग, मतलब इस जिले को दुर्ग संभाग में रखा जाएगा या रखा गया है, अब तो पास्ट हो गया है, एक तारीख निकल चुका है। क्लियर है ये? ठीक। अब इसके बाद क्या करते हैं, क्रम की बात करते हैं, सीक्वेंस की बात करते हैं। तो क्रम क्या है इस जिले का, तो थर्टी फर्स्ट। तो प्री में सीधा सीधा क्रम जो है उसको घुमा के दे देगा, पूछ लेगा आप लोग को। क्लियर है ये? तो ये तो हमने क्या किया, इस जिले के गठन का पीछे का जो ऐतिहासिक परिदृश्य था, हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू था, उसको बेसिकली हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा इसे जो नोटिफिकेशन है उसको पढ़ते हैं और जानते हैं तहसीलों के बारे में। तो जिला राजनांदगांव जो है उससे कुछ तहसीलों को मिलाकर, तहसीलों का नाम है खैरागढ़, फिर है क्या गंडई, फिर क्या है छुई खदान। तो खैरागढ़, गंडई, छुई खदान और एक साल्हेवारा, इनको मिलाकर एक नया जिला बनाया जा रहा है जिसका नाम है खैरागढ़, छुई खदान और गंडई। समझ में आया? तो कितने तहसील, तो चार तहसील जो है उनको मिलाकर क्या बनाया जा रहा है, तो एक नया जिला जिसका नाम है खैरागढ़, छुई खदान और गंडई। ठीक है भाई, फिर से क्या करते हैं, तो इसे मैप पर देखते हैं। अब ये राजनांदगांव का उत्तरी हिस्सा दिखा रहा हूं आपको। देखिए थोड़ा सा आप लोग को मैं समझा देता हूं। अभी जो आपको मैंने दिखाया था वो मैंने दिखाया था ये वाला हिस्सा, जब हम पिछला जिला जो है उसका गठन देख रहे थे सारंगढ़ बिलाईगढ़ का। क्लियर है ये बात? उसके बाद अब राजनांदगांव जो है उसका उत्तरी हिस्सा देख रहे हैं, गंडई, छुई खदान और खैरागढ़। क्लियर है ये? इसको देख रहे हैं अपन। वापिस आ जाते हैं अपन अपने मैप पर। ठीक है भाई, तो ये देखिए आपको तहसील दिख गए होंगे। लाइट फिर से जल गया है, ज़्यादा हो गया ना लाइट, क्यों? बिजली आ गया वापस इसीलिए। तो देखिए तहसील दिख रहा होगा गंडई, छुई खदान और खैरागढ़। तो बेसिकली पहले मैं इस जिले का बॉर्डर बनाता हूँ। तो इस जिले का ये बॉर्डर है और अपन उसके बाद समझने की कोशिश करते हैं कि ये मैप क्या दर्शा रहा है। तो प्रारंभिक रूप से कहें तो गंडई, छुई खदान, खैरागढ़, ये जो इतना एरिया आप देख रहे हैं यही बन रहा है नया डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम क्या है, खैरागढ़, छुई खदान, गंडई। ये इस डिस्ट्रिक्ट का क्या है नाम, नीचे से ऊपर तक। क्लियर है? खैरागढ़, छुई खदान, गंडई। अब देखें तो नीचे की ओर जो डोंगरगढ़ राजनांदगांव देख रहे हैं, यह राजनांदगांव जिला है। ग्रीन कलर में जो दिख रहा है धमधा बोरी, ये दुर्ग जिला है। लगभग वायलेट टाइप का जो ब्लू टाइप का कलर है, साजा मतलब ये बेमेतरा है। और उत्तर की ओर सहसपुर दिख रहा है, तो ये क्या है आपका कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट है। क्लियर है? तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि आप मैप में क्या देख रहे हैं। ठीक है, चलिए अब अगर तहसीलों की बात करें तो अभी हमने क्या देखा था कि तहसील एक खैरागढ़ था, फिर क्या था, एक छुई खदान था, फिर एक गंडई था और एक क्या था, साल्हेवारा। चार तहसील को मिलाकर इस जिले को बनाया गया है। तो चौथा तहसील कौन सा है भाई? तो आपको थोड़ा सा समझाता हूं मैं। ये अपना क्या है, छुई खदान तहसील है, हाँ कि ना। और ये जो छुई खदान तहसील है इसका पुनर्गठन किया गया और एक नया तहसील बनाया गया जिसका नाम क्या था, साल्हेवारा। समझ में आया? तो सभी तहसीलों का राजपत्र आ चुका है पहले से, क्लियर है। तो आप जाके क्रॉस चेक भी खुद से कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो छुई खदान जो तहसील है, इस तहसील से एक नया तहसील बनाया गया जिसका नाम क्या था, साल्हेवारा। अब तहसीलों की संख्या जरा गिन लीजिए कितनी हो गई है। तो एक है गंडई, दूसरा छुई खदान, तीसरा साल्हेवारा और चौथा खैरागढ़। तो ये जो चार तहसील हैं, इन चारों तहसीलों को मिलाकर बनाया गया है नया जिला जिसका नाम क्या है, खैरागढ़ छुई खदान गंडई। क्लियर है ये बात? विकास खंडों की या ब्लॉक्स की बात करूं तो ये जो जिला है ना, इस जिले में एक तो साल्हेवारा नया तहसील है और इवन गंडई भी नया तहसील ही है, जो कि बहुत पहले, ज़्यादा पुराना नहीं है, कुछ ही समय हुआ है इसको बने। तो साल्हेवारा गंडई ये दोनों नए तहसील हैं, दोनों विकासखंड नहीं है। तो इस जिले में विकासखंड या ब्लॉक की संख्या कितनी है, तो दो है। तो क्या क्या है भाई ब्लॉक? तो ब्लॉक एक है खैरागढ़, दूसरा क्या है, छुई खदान। तो इतने देर से मैं क्या कह रहा हूं कि जिला मुख्यालय क्या है, तो जो जिले के या जो जिला का नाम है उसका पहला शब्द। तो जिला का नाम क्या है, खैरागढ़, छुई खदान और क्या है, गंडई। तो पहला क्या है, खैरागढ़। तो खैरागढ़ क्या है, जिले का मुख्यालय, डिस्ट्रिक्ट का क्या है, हेडक्वार्टर्स। समझ में आया? तो तहसील कितना है, चार, विकासखंड कितना है, दो, और जिले का मुख्यालय क्या है, तो खैरागढ़। अब अगर इसके बॉर्डर्स को देखो तो उत्तर नॉर्थ की तरफ क्या दिख रहा है, सहसपुर लोहारा मतलब कबीरधाम। ईस्ट या पूर्व में देखो तो साजा मतलब बेमेतरा, और नीचे देखोगे धमधा दिख रहा है मतलब क्या है ये, दुर्ग है। दक्षिण साउथ में देखिए तो क्या दिख रहा है, डोंगरगढ़ राजनांदगांव। तो डोंगरगढ़ राजनांदगांव मतलब ये क्या होने वाला है भाई आपका, राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट। इसके पश्चिम वेस्ट की तरफ क्या है, तो मध्य प्रदेश है। क्लियर है ये बात? ठीक है। तो वापस हम लोग नोटिफिकेशन पर आते हैं और नोटिफिकेशन जो है, इस नोटिफिकेशन को आप देखिए तो इसके बॉर्डर्स दिए हैं। उत्तर की तरफ कबीरधाम है, दक्षिण की तरफ राजनांदगांव है, पूर्व में ईस्ट में क्या है तो बेमेतरा है और दुर्ग में, पश्चिम में वेस्ट में क्या है भैया तो बालाघाट जिला है मध्य प्रदेश का। क्लियर है ये बात? तो ये क्या था आपका थर्टी फर्स्ट जिला। तो थर्टी फर्स्ट जिला जो है क्या नाम है भैया इसका, तो खैरागढ़ छुई खदान गंडई। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैंने सारंगढ़ बिलाईगढ़ वाला जो जिला है उसमें जिला मुख्यालय हेडक्वार्टर्स बताया नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है। तो एक मिनट देख लेता हूं। तो अगर नहीं बताया हूं तो ध्यान रखना हेडक्वार्टर्स क्या है, सारंगढ़। क्लियर है ये बात? अगर नहीं बताया तो याद रखना हेडक्वार्टर्स क्या है, सारंगढ़। क्लियर है ये बात? ठीक है भाई, आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे कुछ मैप्स जो है मैं आपके सामने दिखा रहा हूं, प्रशासनिक मैप है, एडमिनिस्ट्रेटिव मैप है। तो ये क्या है आपका नया जिला, आप देख पा रहे होंगे ऊपर लिखा है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। वहाँ चौकी लिखा हुआ है क्योंकि पुराना मैप है, अब नाम बदल के मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी हो चुका है। क्लियर है? तो यही अंबागढ़ चौकी वाला एरिया है, ये ऊपर आप देख रहे हैं जो, ये अंबागढ़ चौकी है, ठीक है ये। उसके बाद ये मोहला है और ये मानपुर, फिर आपको बता ही चुका हूँ मानपुर जो है इसका एक भाग औंधी है, एक भाग क्या है तो खड़गांव है। क्लियर है कि नहीं, बता चुका हूं मैप पे। अगला जो प्रशासनिक मैप है ये आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़ वाला है। तो ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये हिस्सा बरमकेला का है। अब बरमकेला जो है इसके उत्तर की ओर सरिया, नीचे बरमकेला। ये हिस्सा जो है ये क्या है तो सारंगढ़, और ये जो हिस्सा है तो ये नीचे बिलाईगढ़, ऊपर नया बन चुका है क्या, भटगांव। ठीक है, तो ये प्रशासनिक मैप है, चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अगला जो प्रशासनिक मैप अपन देख रहे हैं वो कौन सा जिला है, तो ये है अपना खैरागढ़ वाला। तो नीचे का ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये खैरागढ़ है, क्लियर है ये। बीच का जो हिस्सा देख रहे हैं ये, तो यहाँ पर क्या है, एक और छुई खदान है, एक और क्या है साल्हेवारा, और ऊपर जो आप देख रहे हैं हिस्सा ये क्या है, गंडई का। तो ये हो गए क्या प्रशासनिक मैप। ठीक है, अब फाइनली कुछ की पॉइंट्स हैं। की पॉइंट्स मैं ऑलरेडी वीडियो में बता चुका हूं, लेकिन लास्ट में रखा हूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सके, बाद में काम आएगा। तो तीनों जिला का नाम दिया है, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, सारंगढ़ बिलाईगढ़, खैरागढ़ छुई खदान गंडई, सीक्वेंस में दिया है। जब से बता रहा हूं उनतीस, तीस और इकतीस। क्लियर है? तो सबसे पहला पॉइंट सबका संभाग। तो सबका संभाग या डिवीजन की बात करूं तो सबसे पहले मोहला मानपुर वाला जो जिला है वो दुर्ग संभाग में है, सारंगढ़ बिलाईगढ़ वाला बिलासपुर संभाग में है, और उसके बाद खैरागढ़ छुई खदान गंडई वाला जो है वो है दुर्ग संभाग या दुर्ग डिवीजन में। क्लियर है? अगर इनके मैं पेरेंट डिस्ट्रिक्ट मातृ जिला की बात करूं तो मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी बना है राजनांदगांव से, सारंगढ़ बिलाईगढ़ तो भैया रायगढ़ से और बलौदा बाजार दोनों से बना है, देख चुके हैं। इसके बाद खैरागढ़ छुई खदान गंडई वाला जो डिस्ट्रिक्ट है उसका मातृ जिला क्या है? राजनांदगांव। ठीक है। इसके बाद प्राइमरी नोटिफिकेशन का डेट आपको बताया ही था कि ये जो मोहला मानपुर वाला है, सारंगढ़ बिलाईगढ़ वाला है, दोनों का क्या था? 20 अक्टूबर 2021, 20 अक्टूबर 2021। और खैरागढ़ वाला जो जिला है इसका प्राइमरी नोटिफिकेशन 18 अप्रैल 2022। तीनों जिले का फाइनल नोटिफिकेशन 1 सितंबर, देख लीजिए फाइनल नोटिफिकेशन क्या है, 1 सितंबर। अगला है इनॉग्रेशन, तो मोहला मानपुर वाला जो है इसका इनॉग्रेशन 2 सितंबर, बाकी दोनों जो बच गए सारंगढ़ और खैरागढ़ वाला इसका 3-3 सितंबर इनॉग्रेशन का डेट। क्रम ऑलरेडी बता चुका हूं, 29, 30 और 31। अगला पॉइंट क्या है? तहसील। तो तहसील मोहला मानपुर वाले में अपन ने देखा था 5 तहसील, मोहला मानपुर, इसके अलावा अंबागढ़ चौकी और 2 नए औंधी खड़गांव, ये दोनों विकासखंड नहीं है, तो विकासखंड क्या है? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। वैसे ही सारंगढ़ बिलाईगढ़ में भी 5 तहसील देखे थे, सारंगढ़ बिलाईगढ़, उसके अलावा बरमकेला, फिर 2 नया सरिया भटगांव। सरिया भटगांव दोनों विकासखंड नहीं है, ब्लॉक नहीं है, तो विकासखंड सारंगढ़ बिलाईगढ़ बरमकेला, 3 विकासखंड। क्लियर है ये बात? यहाँ भी 3 विकासखंड, 5 तहसील यहाँ भी, 5 तहसील यहाँ भी। अब आ जाते हैं खैरागढ़ छुई खदान गंडई पे, तो तहसील कितने हैं? 4, खैरागढ़ छुई खदान गंडई साल्हेवारा, सल्हेवारा लिखा गया वो साल्हेवारा है। क्लियर है कि नहीं? तो तहसील कितने हो गए? 4, ऑलरेडी बता चुका हूं आपको। विकासखंड तो आपको बताया था मैं, गंडई साल्हेवारा ये दोनों नए तहसील हैं तो दोनों को हटा दीजिए। विकासखंड ब्लॉक कितने हैं? 2। फाइनली क्या बताया था कि हर जिले के नाम का जो पहला नाम है वो क्या है? जिले का मुख्यालय। तो जिला जो है मोहला, इसका मुख्यालय मोहला है। सारंगढ़ का मुख्यालय सारंगढ़, और खैरागढ़ वाला जो जिला है इसका मुख्यालय क्या है? खैरागढ़। तो पहला जो अक्षर है, अक्षर नहीं कहना चाहिए, पहला वर्ड जो है कह दूं तो पहला जो वर्ड है वो क्या है? इसका मुख्यालय या हेडक्वार्टर्स। क्लियर है? तो अभी तक जो एकदम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है इन तीनों डिस्ट्रिक्ट्स को लेकर मैं इस वीडियो में आप सभी के सामने आया था। जैसे जैसे और डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आते रहेगा तो मैं आपके सामने वीडियोस को लेकर आता रहूँगा। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं कि ये जो वीडियो है आप सभी को पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.